हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब एक बर फिर से स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पी दोस्तों अजम बात करने जा रहे हैं हमारी देश की बहुत ही खुपसूरत हिल स्टेशन अरुनाचल प्रदेश की बारे में अरुनाचल प्रदेश भारत का एक एसा सुन्दर राज्जी है जो सुरम में पहाडों, दर्रे, शान, झीली और प्रसिद मटों से भरा हुआ है अगर आप चुट्टी मनाने के लिए किसी अच्छी जगह की तलाश में है तो आपका अरुनाचल प्रदेश की परेटन इसलों की सहर करने के लिए जरूर जाना चाहिए अरुनाचल प्रदेश लक्षण में असम, पश्ची में भुटान, उत्तर में चीन द्वारा और उत्तर पूरुम म्यामार द्वारा इसे भारत के और्किट राज्जी या बोटनेस्ट का सुर्ग की रूप में चाना जाता है अरुनाचल प्रदेश में 500 से अधिक पक्षियों की प्रजातिया पाई जाती है जिन में से कई अत्यदिक लुप्त प्राय है अरुनाचल प्रदेश निर्मल पहाडों से भरा हुआ है जो सर्दियों के दोरान पर्यटकों की यात्रा को यादकार बनाते हैं और लुहाओने द्रश्य प्रस्तुत करते हैं अगर आप अरुनाचल प्रदेश के बारे में अन्य जानकारी जाते हैं तो हमारे इस रीडियो को अन्तक जरूर देखें आपको हमारे इस वीडियो में अरुनाचल प्रदेश के बारे में समपूर्ण जानकारी उपलब्त कराई जाएगी कि हम अरुनाचल प्रदेश के से जा सकते हैं वहाँ पर गूमने के लिए क्या क्या फेमस है और साथ ही साथ बात करेंगे कि वहाँ पर लुखने की क्या विवस्ता है और वहाँ के फेमस फूट के बारे में भी बात करेंगे सबसे पहले हम बात करते हैं कि हम अरुनाचल प्रदेश कैसे जा सकते हैं तो हमारा सबसे पहला उप्षन है अरुनाचल बाइब बस राज्जी सभी प्रमुक शहरों और आसपास के राज्जियों से सड़क द्वारा आसानी से पहुंच योगी है अरुनाचल प्रदेश के सभी प्रमुक शेहरों से मेगाले लगबग 790 किलोमेटर असम 560 किलोमेटर और नागालेंड 456 किलोमेटर से अंतर बस सिवाए उपलब्द है हमारा सेकेंड ओप्षिन है अरुनाचल बाई ट्रेन राज़ी की राज़ानी इटानगर से लगबग 43 किलोमेटर सिर्फ एक घंटे की ड्राइव पर हर मुटी रेल्वे स्टेशन असम है जो अरुनाचल प्रदेश को भारत के अन्य प्रमुक शेहरों से जोडता है हमारा तीसरा ओप्षिन है अरुनाचल बाई फ्लाइट अरुनाचल प्रदेश के लिए कौलकता और गोहाटी से जुड़ा असम राज़े में लीला बरी उत्तर लखीमपूर तेजपूर हवाई एड़ा निकर्तम हवाई एड़ा है जो 260 किलोमेटर लगभग 4 घंटे की ड्राइव है आप दिल्ली, मुंबाई और पूरे साइट सभी प्रमुक शेहरों से कौलकता और गोहाटी के लिए सीधी उड़ारे पकड़ सकते हैं राज़े में टेक्सिया और बस सेवाए भी आसानी से उपलब्द है इस प्रकार जो आपके लिए सुवीदापूर्ण हो आप उसी रूट से अरुनाचल प्रदेश पहुंच सकते हैं अब अरुनाचल प्रदेश तो पहुंच गए, अब हम बात करते हैं वहाँ के खास परेटर इस्थलों के बारे में सबसे पहले आता है तवांग तवांग अरुनाचल प्रदेश का एक प्रमुक परेटर इस्थल है जो अपनी खुब सिर्थी से परेटकों को बेहद आकरशित करता है लगबग 3048 मेटर की उचाई परिस्तित तवांग कई महतुपोन और सुन्दर मटो के लिए जाना जाता है और दलाई लामा की जन्मिस्तान की रूप में प्रसिद है तवांग एक ऐसी जगह है जो आद्व्यात्मिक्ता की खुश्मू में लिबडी अपनी प्राकर्तिक सुन्दरता से आपको रोमांचित करेगी सुन्दर आरकेट अभ्यारन और टीपी आरकेट अभ्यारन तवांग में घूमने की अच्छी जगहों में शामिल है यात्रा की दोरान इस अर्शेत्र के अनुठे वियंजिनों का लुखत उठाना न भूले हमारी दूसरी जगह है इटा नगर अनाचर प्रदेश की राजधानी इटा नगर एक प्राकर्तिक स्वर्ग है जो हिमाले के उत्री छोर पर इस्तित है हाल ही में इटा नगर को सरकार द्वारा पर्याटकों के लिए खोला गया है शहर की विरासत और आदिवासी संस्क्रति जो दशकों और सद्यों पुरानी है वो आज भी यहां बरकरार है पंद्री शताब्दी का इटा किला पुरानी गंगा जील जिसे स्थानी रूप से ग्यार सिनी और बुद्ध विहार के नाम से जाना जाता है दलाई लामा द्वारा संग रक्षित या सबसे मैतवपूर्ण आकरशन है यहां का सुहाना मोसम साल भर परियाटकों का आकरशित करता है यूपिय शहर ईटानगर के साथ राज्जी का प्रमुक आकरशन का हिस्सा है हमारे तीसरी जगह है जीरो जीरो अरणाचर प्रदेश में एक विचितर पुराना शहर है जो अपातानी जन्दाती का घर है और अपनी देवदार की पहाड़ियों और चावल के खेतों के लिए प्रसिद है वर्ष के माध्यम से जीरो में जलवायू हलकी होती है जिससे पूरे वर्ष यात्रा करना यहां आराम दायक होता है चौती जगह है बॉमडिला बॉमडिला अरनाचल प्रदेश का एक सुन्दर शहर है जो परियाटकों को हिमाले परवत के आकरशन द्रश्य प्रदान करता है बॉमडिला कई स्थानों जैसे मंदिरों और वन्य जीव अभ्यारनों से भरपूर है यहाँ पर बॉद्ध और हिंदू दोनों मंदिर पाये जाते हैं इसके अलावा यहाँ परियाटक, सेप के बगीचे और इगल नेस्ट, वाइल्ड लाइफ अभ्यारन की सेर भी कर सकते हैं पाच्वा है भालू कपोंग भालू कपोंग अरनाचल प्रदेश का प्रमुक परेटन इस्थल है जो प्रकरती प्रेमी का सुर्ग होने के अलावा कई वन्य जीवों को एक्स्प्लोर करने का मुका देता है भालू कपोंग अपनी प्राकरतिक सुंदर्ता और वातावरन की वज़े से कई गतिविधियों की मेजबानी करता है यहां जंगल में बहने वाली कामिंग नदी शहर को और भी आकरशत बना देती है यहां पर आप पैदल यातरा टेकिंग, कैपिंग और फिशिंग का मज़ा भी ले सकते हैं छटा है रोइंग रोइंग अरनाचर प्रदेश के प्रमुक परियाटन स्थलों में शामिल है जो इसे स्वर्ग के समान बनाती है भीशमन अगर किला और नहरूद ध्यान इसके एतिहासिक महतु को बताते हैं हमारी अगली जगह है यंगी की ओनग यंगी की ओनग उपरी सियाल जिले का मुख्याले है जिसको अपना नाम सियांग नदी से मिलता है जो इस जिले में बहती है यह शेतर अपनी विविद और रंगीन जातियता के लिए जाना जाता है जहां लोग प्यार से रहते हैं और सा के साथ कही त्यों महनाते हैं इन सभी के अलावा यंगी की ओनग एडवेंचर लवर्स को ट्रेकिंग, परवतारोहन, मचली पकड़ने, राफ्टिंग, शिविर और अन्य चीजों में लिप्त होने का मुखा देता है हमारी अगली जगह है मेचुका अन्याचर प्रदेश में मेचुका एक प्रसिद पर्याटनिस्तल है जो प्राकरतिक सुन्दरी से भरपूर है मेचुका का दूसरा नाम मेंचुका है यह मेचुका घाटी में समुदर तल से उपर एक छोटा सा शहर है यह शेत्र मेंबा, रामबो, बोकार और लीबो जन्दराति का घर है मूल निवासी बोध धर्म, डोनी, पॉली जोईम और इसाई धर्म के लोग है समय के साथ मेचुका अपने एतिहासिक और धार्मिक मैत्व के कारण एक प्रसिद पर्याटनिस्तल बन गया सियोम नदी इस जगह की सुन्दरता को और भी बढ़ाती है और अगली जगह है नूर नांग ज़र्णा नूर नांग जल प्रपात तवांग के जंगल में इस्थेत एक बड़े पेमाने पर अग्यात और वर्जिन जगह है जो पर्याटकों को एक खास अनुभव प्रधान करती है देश के सबसे शांदार जणों में से एक नूर नंग जल प्रपात पानी की एक सुन्दर सफेद चादर है जो लगबग 100 मीटर की उचाई से नीचे गिरती है जल प्रपात नूर नंग नदी का एक हिस्ता जो सेला दर्रे से निकलता है नूर नंग जल प्रपात ज़्यादा लोग प्रेयर नहीं होने की वज़े से यहाँ पर लोगों की भीड ज़ादा नहीं होती है और अमारी आखरी जगह है गोरी चेन पीक गोरी चेन पीक अरणाचल प्रदेश की सबसे उची चोटी है और यह अरणाचल प्रदेश के तवांग और पश्चिम कामिंग जीलों के बीच इस्तित है समुंदर तल से 22,500 फीट की उचाए परिस्थ गोरी चेन चोटी तवांग से लगबग 164 किलो मीटर दूर है और बैतरीन ट्रेकिंग और परवता रोहन इस्तल है अब बात करते हैं वहां के खस पकवानों के बारे में अरणाचल प्रदेश में अधिकांश उत्तर पूर्वी स्थानों की तरह मुख्य चावल, मचली, मास और सबजिया है व्यंजिन बहुत कम मसाले का उप्यों करते हैं और वे ज़्यादतर जड़ी बूटियों, जैविक प्रसुस्तियों का उप्यों करते हैं मौमोज और थूकपा की अलग-अलग वेराइटी इस शेत्र में लोगप्रियों और व्यापक है बात करें यहाँ पर होटेल्स की तो आपको यहाँ पर लो बुजट से लेकर हाई बुजट तक बहुत सारे अच्छे-च्छे होटेल्स मिल जाएंगे आप अपने बजट के अनुसार होटेल्स का चेन कर सकते हैं अब बात करते हैं अरनाचल प्रदिश जाने के सबसे अच्छा समय कौन सा रहेगा अरनाचल प्रदिश की यातरा करने के लिए सबसे बहतर महीने अक्टूबर और अकप्रेल के मीच है अरनाचल उचाई परिस्तित है और इसलिए पूरे वर्ष सुखद मौसम है लेकिन यहां सभी गतिविदिया हर समय उपलब्द नहीं हो सकती इसलिए यह सला दी जाती है कि प्रतेक साइट या गतिविदी के लिए उपलब्दता और मौसम की जाच करे राज्य में अक्टूबर और फर्वरी के बीच सर्दियों का मौसम और मार्च और अप्रेल के बीच वसंद का मौसम होता है जुलाई से सितंबर तक यहां पर मौसम मानसुन का होता है इस दोरान यह इलाका सुन्दर हरे भरे स्वर्ग में बदल जाता है लेकिन गर्मियों या सर्दियों के दोरान यात्रा करना जादा अच्छा माना जाता है क्योंकि मौसम में भारी बारिश के कारण कई परियटक आकर्शन बंद हो जाते है तो दोस्तों कैसा लगा आपको अरणाचर प्रदेश और कैसी लगी मेरी यह जान करी अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें अगर चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मेरे ऐसे ही नए नए वीडियो आपको देखने को मिलते रहें फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद